हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हमारे YouTube channel education classes and nature में स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको R S विन्यास है वो लिखने की जो पद्धति है उसको सिखाऊंगा कि किसी भी यौगिक का R S विन्यास किस प्रकार लिखा जाता है। यदि आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो निश्चित रूप से आप nirpeksh vinyas ke namkaran की जो R S paddti है वो आप सीख जाओगे, या R S जो नामकरण है वो बनाना आप सीख जाओगे। दोस्तों, आर का मतलब होता है दायां, ये आपको ध्यान रखना है, आर का मतलब दायां, और एस का मतलब होता है बायां। ये आपको ध्यान में रखना है कि आर मतलब दायां और एस मतलब बायां। अब हमें क्या करना होता है, जो भी हमारे को यौगिक दिया गया है उस यौगिक में हम सबसे पहले हमें किरेल कार्बन को देखना है, और किरेल कार्बन क्या होता है ये भी हमें पहचानना है कि किरेल कार्बन होता क्या है। तो किरेल कार्बन और nirpeksh vinyas किसे कहा जाता है, ये दोनों बातें हम देखते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम nirpeksh vinyas को देखते हैं कि nirpeksh vinyas क्या होता है। देखो, किसी अणु का वास्तविक विन्यास होता है वही उसका nirpeksh vinyas कहलाता है। दोस्तों, R S paddti है ये काहन इंगोल्ड एम प्रिलोग नामक वैज्ञानिक ने दिया था, और इसमें सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है कि जो किरेल कार्बन होता है, किरेल कार्बन क्या होता है, यदि कार्बन के जो चारों संयोजकताएं हैं, चारों संयोजकताओं पर अलग-अलग अगर कोई समूह यानी परमाणु जुड़ा हुआ है या कोई परमाणु का समूह जुड़ा हुआ है, वो प्रत्येक संयोजकता पर अलग-अलग होना चाहिए। जैसे यहाँ पर क्लोरीन है, यहाँ पर हाइड्रोजन है, और यहाँ पर मेथिल समूह है, और यहाँ पर बी आर है। अब इनसे इस कार्बन पर, मतलब ये जो कार्बन है ये किरेल कार्बन है, क्योंकि इस पर चारों संयोजकताओं पर अलग-अलग परमाणु जुड़े हुए हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अगर R S विन्यास हमें लिखना है तो सबसे पहले इनका परमाणु क्रमांक के हिसाब से इसको प्राथमिकता क्रम हम बनाएंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो ब्रोमीन है उसका परमाणु क्रमांक सबसे ज़्यादा है, फिर क्लोरीन है, और क्लोरीन के बाद में कार्बन मतलब सी एच थ्री है, और फिर सबसे कम जो परमाणु क्रमांक है वो हाइड्रोजन का है। हम इस प्रकार इसको सबसे पहले जो परमाणु क्रमांक का प्राथमिकता क्रम है वो इस प्रकार हम प्रदर्शित करेंगे। फिर हमें एक बात ये भी आपको ध्यान में रखनी है कि यदि कोई समान कार्बन जुड़ा हुआ हो और उस पर डबल बॉन्ड हो इस प्रकार, तो हम इसको क्या मानते हैं, इस, ये द्विगुणित हो जाता है, मतलब का, जो कार्बन से जुड़ा हुआ ऑक्सीजन है अगर यहाँ पर डबल बॉन्ड दिया हुआ है तो मतलब दो ऑक्सीजन के रूप में हम मानेंगे। इसी प्रकार कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में तीन बंध होते हैं, तो हम इसको इस प्रकार मानेंगे कि इस कार्बन से तीन नाइट्रोजन जुड़े हुए हैं, इस प्रकार हम मानेंगे। और इसके हिसाब से हम क्या करेंगे, उसका जो R S विन्यास है या जो प्राथमिकता का जो क्रम है उसका निर्धारण करेंगे।
तो ये बात भी हमें ध्यान में रखनी है। इसके बाद में हमें क्या करना पड़ेगा कि जिस प्रकार का हमें जो यौगिक दिया गया है, जैसे हमारे पास एक यौगिक है और ये एक प्रकार का यौगिक है, और इसमें हमें सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसका जो प्राथमिकता का क्रम है उसका निर्धारण करना पड़ेगा। तो प्राथमिकता का निर्धारण करेंगे तो ये ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है तो सबसे ज़्यादा इसकी परमाणु क्रमांक ऑक्सीजन का है, क्योंकि बाकी इससे देखो हाइड्रोजन कार्बन जुड़ा हुआ है और इससे भी कार्बन जुड़ा हुआ है और ये हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन का सबसे कम होता है परमाणु क्रमांक, लेकिन कार्बन कार्बन दोनों का क्या होता है, समान होता है। अब एक नंबर हमने इसको दे दिया तो दो नंबर हम अब किसको देंगे, देखो यहाँ पर भी कार्बन है और यहाँ पर भी कार्बन है, तो हम क्या करेंगे कि कार्बन से जुड़े अन्य जो परमाणु हैं उनको देखेंगे। तो देखो इस कार्बन से जो जुड़ा हुआ है वो हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, जबकि इस कार्बन से डबल बॉन्ड के द्वारा ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, क्योंकि हम एल्डिहाइड समूह को इस प्रकार लिखते हैं सी डबल ओ और एच, इस प्रकार हम लिखते हैं। तो यहाँ पर देखो जो इस कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है और एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, तो ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक ज़्यादा है। यहाँ पर देखें तो यहाँ पर क्या हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। अगर आप ये कहो कि इससे भी जो ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है ना, किस प्रकार जुड़ा हुआ है, देखिए यदि हम इसकी बात करें तो यहाँ पर देखो कार्बन, ठीक है, और इस कार्बन से दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, यहाँ पर दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं और फिर O और H इस प्रकार जुड़ा हुआ है। लेकिन यहाँ पर देखिए दो हाइड्रोजन तो जुड़ा हुआ है लेकिन एक ऑक्सीजन भी जुड़ा हुआ है, और इस इस समूह के अंदर भी देखिए जो हाइड्रोजन भी जुड़ा हुआ है और ऑक्सीजन भी जुड़ा हुआ है। तो फिर इसका जो परमाणु क्रमांक के आधार पर यानी प्राथमिकता है, इसको पहले क्यों लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है वो डबल बॉन्ड द्वारा जुड़ा हुआ है और डबल बॉन्ड जो होता है उसको हम द्विगुणित मानते हैं। तो यहाँ पर जो कार्बन है इससे दो ऑक्सीजन जुड़े हुए माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पर डबल द्वारा ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है जबकि इसमें सिंगल बॉन्ड द्वारा ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। तो इस प्रकार हम इसका प्राथमिकता का जो क्रम है उसका निर्धारण हम कर लेते हैं। अब इसका जो निर्धारण करने के बाद में हम क्या करते हैं कि जो हमारे पास ये जो संरचना थी, इस संरचना के अंदर आप ध्यान दीजिए कि इस संरचना को हम इस प्रकार व्यवस्थित करेंगे कि जिस प्रकार हमारे जो वाहनों का स्टीयरिंग होता है, उस स्टीयरिंग के जो पीछे का जो डंडा होता है वहाँ पर हम सबसे कम जो परमाणु क्रमांक है उसको व्यवस्थित करते हैं। तो इस प्रकार जैसे ये एक जो स्टीयरिंग है और यहाँ पर एक कार्बन है जो कि किरेल कार्बन है, और इस किरेल कार्बन से जो जुड़ा हुआ सबसे कम जो परमाणु क्रमांक है जैसे हाइड्रोजन का है, तो हाइड्रोजन को इसके पीछे हम मानेंगे और उसको हम प्रदर्शित नहीं करेंगे। और बाकी जो हैंडल होता है उसका इस प्रकार जो भाग होता है उसमें यहाँ पर हमने OH जोड़ दिया है और यहाँ पर हम CHO जोड़ते हैं और यहाँ पर हम जो बाकी समूह है CH2OH इसको हम जोड़ देते हैं। अब इसका अगर हम क्रम देखें तो इसका जो क्रम है एक नंबर इसको और दो नंबर इसको और तीन नंबर इसको। तो अब हम इसको देखो किस तरीके से घुमाएंगे कि एक से दो नंबर पर आएंगे इस प्रकार, और दो से फिर इस दर तीन, तीन नंबर वाले जो समूह है उसकी तरफ आते हैं। तो इसको इस तरफ हम घुमा रहे हैं, मतलब ये कौन सी दिशा में घूम रहा है, ये लेफ्ट साइड में घूम रहा है, मतलब लेफ्ट साइड में घूम रहा है तो ये कौन सा रूप होगा, एस रूप होगा। और इसका जो नाम है एस ग्लिसरेल्डिहाइड, ये जो सूत्र था ग्लिसरेल्डिहाइड का है और एस दिशा में आ रहा है। अब इसको अगर हम आर दिशा में करना चाहते हैं, यानी कि आर इसका विन्यास लिखें तो किस प्रकार लिखेंगे, देखिए अब की बार हम क्या करेंगे, जो ओ एच है उसको तो यहाँ था उसी स्थान पर रखते हैं, बाकी सी एच को हम इधर लेकर आते हैं और सी एच टू और ओ एच इधर है। तो एक नंबर इसका है और दो नंबर इसका है और तीन नंबर इसका है, और जो इससे जुड़ा हुआ जो हाइड्रोजन था इस कार्बन से पीछे की ओर है। अब की बार हमें इधर से आना पड़ेगा क्योंकि एक नंबर से दो नंबर पर आना है और दो से तीन पर आना है, तो इस दिशा में घूम रहा है। तो यहाँ पर देखिए आप, ये इधर मतलब इस साइड में घूम रहा है तो ये राइट साइड में घूम रहा है, तो इसको आर ग्लिसरेल्डिहाइड कहते हैं। तो इस प्रकार आपको समझ में आया होगा कि जो आर और एस विन्यास किस प्रकार लिखते हैं। बाकी आगे देखिए और भी बहुत सारे उदाहरण हम देखेंगे, और उदाहरण देखिए।